जार खंड में स्पेन की महिला टोरिस के साथ भयावय घटना ने पूरे देश घुला कर रख दिया घटना एक मार्च की है जिससे आरोपीयों ने दुमका के हंस डीरा में अंजाम दिया घटना को लेकर स्पेनिश महिला ने F.I.R. दर्ज कराई है जो किसी हौरर स्टोरी से कम नहीं है वहीं दुमका एसवी पितामबर सिंग खेरवार ने प्रेस कॉन्फरेंस कर घटना की पूरी जानकारी दी है उन्होंने कहा घटना के बाद स्पेनिश कपल हमारे पास आया था जिसके बाद हमने मामला दर्ज कर महिला का मिटकल कराया जिसमें गैंग रेप की पुस्ट्री हुई है महिला के बयान के आधार पर हमने तीन लोगों को गरफतार कर लिया है जबकि चार अंग के तलास जारी है इस पूरे मामले को लेकर पुलिस न क्या कुछ कहा पहले वो सुनिए अपर अथ्मिक स्वास्त के अंदरे सरयाहत नजदिक में वहां पर ले गए तो डोक्टर को उन लोगों ने बताया कि उनके साथ और जो लड़कों के द्वारा दुश्कर्म की घटना की गई है तो जैसे इसका सुचना मिला हम लोगों ने तरित करवाय करते हुआ पर गए और उनके द्वारा भी कुछ क्लू बताया था कि जिसके अधार पर हम लोगों अभिव्यक्तों के तक पहुंच पाये अर उनकी गिरफ़तारी भी पहले उनसे पूष्टाच किया हैं फलत उनको गिरफ़तार किया है और जो भी उसमें सामिल लोग हैं उनकी भी गिरफ़तारी जलत की जाएगी चुकि उनका नाम-पता सत्यापन हो चुका है अगर कोई नया तत्था आएगा तो उसको भी हम लोग साम्मिल करेंगे चुकि इसमें काफी गंभीर भी सहता इसमें साइटी का गठन दो किया गया है वहीं गठना को लेगर 28 साल की पीड़ता ने जो आप बीती सुनाई वो आपके रॉंग डे ख़ले कर देगी स्पैनिश महिला ने अफायार में बताया साथ आरूपियों ने मेरे साथ रेप किया पहले उन्होंने हम पर हमला किया हमें पीटा हमारी गर्दन पर चाकू रख दी और कहा वे हमें मारने जा रहे हैं लेकिन वे सिर्फ मेरा रेप करना चाहते थे इसके बाद आरोपियों ने मेरे पती की हाथ बांदिये और उन्हें पीटते रहे फिर उन्होंने मेरे साथ हैवानियत की इस दौरान सातों लगातार मेरे उपर लात मुक्के बरसाते रहे मुझे लग रहा था कि आरोपियों उस रात मेरी हत्या कर देंगे लेकिन भगवान की किरपा से मैं अभी जिन्दा हूँ घटना के बाद महिला ने सोशल मीडिया पोस्ट पर एक स्टोरी लगा कर अपनी आप बीती सुनाई बीत जगा जगा पोस्ट चलिए पर लगाया उन्होंने सोशल मीडिया पर लिखा पोस्ट ने मुझ से पोस्ट डिलिट करने को कहा है ताकि मामले की जांच में खलल ना पड़े इस अब बाद में पोस्ट करूँगी इसके बाद महिला ने अपना वीडियो पोस्ट किया जो सोशल मीडिया पर वाइरल हो गया वीडियो देख लोग आरोपियों को फासी देने की मांग करने लगे दूसरी दरफ घटना को लेकर दुमका एस्पी ने बताया कि 28 साल की स्पैनिश महिला और उसका 64 साल का पती बाइकर्स है जो वर्ल टूर पर निकले हैं बेज जगे जगे टूर करते हैं और कैम्प लगा कर रहते हैं रिपोर्ट्स की मायने तो दमपत्य टूरिस्ट वीजा पर भारत आये हैं इससे पहले हो पाकिस्तान गए फिर वहां से बांगलादेश उसके बाद जार खंडाए वहां से उनका नेपाल जाने का प्लान था फिलाल इस खबर को लिकर देश भर में रोश है लोगों की मांगे कि आरोपियों को जल से जल सजा दी जाए फिलाल इस ख़बर पर आपकी क्या राय है हमें कॉमेंट करके ज़रूर बताएं और अधेश दुनिया के ऐसी ख़बरों के लिए बने रही है न्यूजट इन इंडिया ओर्जिनल्स के साथ